गुड़ मॉर्निंग तुड़ेंट्स तुड़े आइम गूँँ टूच यू यूर मैस बूक आप क्लास वन क्लास वन की मैस बूक प्राहने जा रहा हूं आप अपनी कॉपी खुल लेंगे कॉपी को पर क्या लिखना है चैप्टर टू अगें क्या लिखना है नमबर्स अप् पर लिखेंगे निमेरिकल फॉर्म यह लिखेंगे इन वर्ड्स सबसब्दों में इन रोमन आपको तिन हैं डाला है निमेरिकल फॉर्म इन वर्ड्स इन रोमन अच्छा निमेरिकल फॉर्म में क्या क्या लिखा हुआ है वन तो त्री फॉर फॉर फाइफ सेवन एट नाइन 10 अच्छा इन वर्ट से में वर्ट से में 1 के स्पिलिंग क्या होगी O N E 2 के स्पिलिंग क्या होगी T W O 3 के स्पिलिंग क्या होगी T H R E 4 के स्पिलिंग क्या होगी F O U R 5 के स्पिलिंग क्या होगी F I V E 6 के स्पिलिंग क्या होगी S I X 7 की spelling क्या होगी S-E-V-E-N 8 की spelling क्या होगी E-I-E-H-T 9 की spelling क्या होगी N-I-N-E और आपके 10 की spelling क्या होगी T-E-N अब इनको रोमन नमर में कैसे लिखा गया है देखिए आप 1 लाइन खीचा गया 1 नीचे क्या है आपका 2 उसके नीचे क्या है आपका इसको प्राजाएगा 4 इस लाइन को हटा दीजिए क्यों वी जैसर बनाईए तो इसको क्या प्राजाएगा 5 आच्छा वी के आँगे क्यों एक लाइन खीची तो इसको क्या प्राजाएगा 6 वी के आँगे 2 लाइन खीची तो क्या प्राजागा इसको 7 V के आंगे आप 3 लाइन खीची तो क्या प्राजागा इसको 8 3 लाइन दीजिए, बुक में छुट गया है 3 लाइन आपको देनी बुक में छुट गया है 8, 8 के आंगे, V के आंगे 3 लाइन होने पर हो जाएगा आपका 8 9 में आप X बनाएंगे X पहले एक लाइन खीचेंगे तो यह हो जाएगा 9 और लास्ट मेरा 10 इस लाइन को उटा दीजिए जो ऐसे खीचेंगे X बनाएंगे 10 दो दुबारा समझ लिजिए एक लाइन खीचेंगे 1 दो लाइन खीचेंगे तो उसको पढ़ा जाएगा रोमन में 2 यह रोमन है आपका तिल लाइन खीचेंगे तो यह पढ़ा जाएगा 3 V बनाकर के पहले लाइन खीच देंगे तो क्या पढ़ा जाएगा 4 क्यों भी रहेगा तो 5 इस लाइन को पढ़ा दिए भी रहेगा तो 5 V बनाकर आगे लाइन खीचेंगे तो यह क्या हो जाएगा 6 V बनाकर 2 लाइन खीचेंगे तो यह हो जाएगा 7 V बनाकर 3 लाइन खीचेंगे तो यह हो जाएगा आपका 8 X बनाकर उसके पहले एक लाइन खीज देंगे तो यह हो जाएगा 9 यह रोमन नमबर है और क्यों X बनाएंगे तो यह हो जाएगा आपका 10 तो यह आपका हो गया numerical form in words in Roman नमबर इतना आपको पूरा अपनी copy पर लिखना है और लिख करके आपको inverse वाले spending को याद करना है O, N, E, 1, T, O, 2, T, H, R, E, 3, F, O, E, R, 4 ऐसे आपको बोल बोल कर याद करना है और इस रोमन नमबर को copy पर लिखकर practice करनी है तो पले आप लिख लिजिए मैं रुक रहा हूँ अब आपको अपना home हक्सूल लेना है आपका home हक्सूल क्या है जितना आज पढ़ाया गया है issue को आपको home और copy पर दुबाया rewrite करना है copy को उपर ज्यों कत्व है ऐसे लिखेगा number of to 10 नीचे लिख करके copy में आपको practice करनी है और इसके परचात ये इसकी spelling learn करनी है 1,2,3,4,5 की spelling आपको learn करनी है रोमन में आपको लिखने सिखना है 1,2,3,4 की भी आपको practice लिख करनी है आज के लिए बस इतना ही बाकी आपका next turn पर use your time properly अरली अपने समय का सही प्रयोग कीजिए be happy picture फुन पुश रहे और और पेरेंस अपने माता पिता का काम आनिए that's all